नमस्कार दोस्तों, Indonesia से निकली हुई एक और न्यूज़, और Indonesia का एक आइलैंड है जिसको आप बोलते हो Sulawesi आइलैंड। इससे रिजल्टिंग एक न्यूज़ निकल के आ रही है और ये न्यूज़ हमारे जीएस पेपर वन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां पे Ancient History आता है। देखिए, मैं जितनी भी चीज़ें डिस्कस करता हूं आपके जनरल नॉलेज के पर्सपेक्टिव से तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ साथ यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे Ancient History की बात हो रही है, बेसिकली ये Ancient History भले ही India की ना हो, लेकिन आज की डेट में यूपीएससी की तैयारी में अगर आप कोई भी चीज़ करंट अफेयर से रिलेट करके पढ़ रहे हो तो ही फायदा है। और कहीं ना कहीं एंशिएंट एरा में मिली एक पिग की पेंटिंग की यहाँ पे बात हो रही है, एक Cave Painting जिसमें एक पिग को डिपेंड किया, डिपिक्ट किया गया है। आपको ये पेंटिंग यहाँ पे ऊपर नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं Ancient History और जीएस पेपर वन के सिलेबस को अगर आप जोड़ते हो और करंट न्यूज़ से जोड़ते हो चीज़ों को, तो ये न्यूज़ आपके लिए स्पेशली इंपॉर्टेंट हो जाती है। और यहाँ पे दो एक्स्ट्रा चीज़ों के बारे में बात करेंगे, तो ये जो Sulawesi आइलैंड है, इस Sulawesi आइलैंड में जो जो भी गल्फ है, जैसे यहाँ पे ये वाली गल्फ का नाम क्या है, इस गल्फ का नाम क्या है, इससे ऊपर जो गल्फ मिलती है उसका नाम क्या है, Sulawesi आइलैंड कहाँ पे है, ये यूरेनियम सीरीज डेटिंग मेथड क्या है और ये किस प्रकार से काम करता है, ये कुछ मिसलेनियस चीज़ और भी हम लोग देखेंगे। तो ओवरऑल ये पैकेज है जहाँ पे आपको बहुत सी इंफॉर्मेटिव चीज़ों के बारे में पता चलेगा। सबसे पहले देख लेते हैं कि ये पूरा इशू न्यूज़ में क्यों है। तो भाई आर्कियोलॉजिस्ट ने डिस्कवर किया है दुनिया का सबसे पुरानी known animal cave painting in Indonesia, दुनिया की सबसे पुरानी नोन एनिमल Cave Painting, जो कि सबसे पुरानी नहीं बोल सकते क्योंकि हम लोग हिस्ट्री को अभी भी इवॉल्व कर रहे हैं, हिस्ट्री को अभी भी स्टडी कर रहे हैं, तो हो सकता है आने वाले एक दो दस या बीस सालों में इससे भी पुरानी कोई Cave Painting मिल जाए। ठीक है ना भाई। ये जो एनिमल Cave Painting मिली है ये एक वाइल्ड पिग की मिली है, और ऐसा बोला जाता है कि ये वाइल्ड पिग पहले एग्जिस्ट करता था 45,500 साल पहले, 45,500 ईयर्स पहले। आज भी इस स्पेशीज का ये जो वार्टी पिग है ये एग्जिस्ट करता है Indonesia में, ये अभी एक्सटेंड नहीं हुए हैं, ये Sulawesi आइलैंड में अभी भी एग्जिस्ट करते हैं। इस पेंटिंग की बात कर लें तो ये जो पेंटिंग मिली है ये डार्क रेड ऑक्रे पिगमेंट से बनी हुई पेंटिंग है और कहीं ना कहीं एक नैरेटिव स्कीम दिखा रही है, एक प्रकार का सिंबल सा दिखा रही है पिग का। कहां पे पाई गई है? तो लियांग टेडोंगे केव है, Sulawesi के एक रिमोट आइलैंड में पाई गई है ये। और आप कह सकते हो कि ये एविडेंस है, ये इस बात का सबूत है कि इस इलाके में बहुत पहले कुछ एक ह्यूमन सेटलमेंट रहती होगी जिसने ये पेंटिंग बनाई होगी। ठीक है, इसमें जो आर्कियोलॉजिस्ट इन्वॉल्व हैं, जो कि डेटिंग स्पेशलिस्ट है मिस्टर ऑबर्ट, उन्होंने बोला कि इस पेंटिंग के ऊपर पहले कैल्साइट डिपॉजिट था, यूरेनियम सीरीज आइसोटोप डेटिंग का प्रयोग किया गया है ये पता करने के लिए कि this painting is somewhere around 45,500 years old. अगर आप बात करो तो ये एक ऐसी पेंटिंग है जो कि वर्ल्ड की ओल्डेस्ट आर्ट है, जो कि फिगर को डिपेक्ट कर रही है। याद रखिएगा, अगर दुनिया की सबसे पुरानी आर्ट की आप बात करो, ये दुनिया की सबसे पुरानी आर्ट है जो एक फिगर को डोनेट कर रही है। दुनिया की ओल्डेस्ट ह्यूमन प्रोड्यूस्ड आर्ट कहां पे पाई जाती है? तो ये एक हैशटैग लाइक डूडल है जो कि 73,000 ईयर्स अगो पहले बना था साउथ अफ्रीका में।
तो अगर सबसे पुरानी पेंटिंग की बात करो तो 73,000 इयर्स अगो मिली थी ये, कहां पे? साउथ अफ्रीका में। और सबसे पुरानी ऐसी पेंटिंग जो कि एक ह्यूमन प्रोड्यूस्ड आर्ट है और एक फिगर को डिनोट कर रही है। ह्यूमन प्रोड्यूस्ड आर्ट तो 73,000 इयर्स अगो पहले साउथ अफ्रीका में मिली थी। एक ऐसी ह्यूमन प्रोड्यूस्ड आर्ट जहां पे एक फिगर दिखाया जा रहा है, वो है आपकी जो रिसेंटली पिग की पेंटिंग मिली है Sulawesi आइलैंड में, 45,500 इयर्स पुरानी मानी जा रही है। सबसे पुरानी आर्ट की बात की जाए तो इस पत्थर के ऊपर आपको ये आर्ट बनी हुई नजर आ रही है, ठीक है ना। होमो सेपियंस ने इस आर्ट को बनाया था, ये पत्थर मिला है साउथ अफ्रीका में, और ये बोला जा रहा है कि ये जो आर्ट बनाई गई है, जो पत्थर के ऊपर इनक्रोच करके आर्ट बनाई गई है, this is 73,000 years ago. ठीक है भाई, अब समझ लेते हैं कुछ बेसिक्स, Cave Painting क्या होती है। और आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, मैं ऐसी इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव न्यूज़ आपके लिए अक्सर कर लेके आता रहता हूँ। जितना ज़्यादा एनालिटिकल वे से हो सकता है उतना समझाने की कोशिश करता हूँ। तो चूंकि आपकी तैयारी भी हो रही है तो आप हेल्प करने के लिए like button, sorry like button तो दबा ही सकते हैं, ज्वाइन बटन दबा के मेंबर ही बन सकते हैं। लाइक, कमेंट और शेयर बिल्कुल करिए। इन तीन में से एक चीज़ जरूर करिए, इससे वीडियोस के एंगेजमेंट बढ़ते हैं और वीडियोस के एंगेजमेंट बढ़ते हैं तो यूट्यूब इस चैनल की वीडियोस को और रिकमेंड करता है। That is why I say in every video to like it. वैसे तो मैं ना बोलूं तो चलता है, बट कुछ लोग भूल जाते हैं तो बोलने के बाद ही करते हैं। तो बताना भैया देखो थोड़ा सेल्फ प्रमोशन तो करना ही पड़ेगा। चलिए वापस आ जाते हैं। तो Cave Painting क्या चीज़ थी? अच्छा हाँ, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए, आपकी जेन्युइन डॉट जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए अगर आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो। तो Cave Painting क्या है? Cave Painting आप कह सकते हो इनग्रेविंग्स, पेट्रोग्लिफ्स। पेट्रोग्लिफ्स मतलब रॉक्स के ऊपर इनग्रेव कर करके जो भी आर्ट बनाई जाती है आप उसको पेट्रोग्लिफ्स कह सकते हो। तो Cave Painting एक प्रकार की ऐसी पेंटिंग होती है जहां पे पत्थरों के ऊपर, रॉक्स के ऊपर इनग्रेव कर करके आप पेंटिंग बनाते हो। ठीक है भाई, ज्यादातर जो पेंटिंग्स हैं यहाँ प्री हिस्टोरिक ओरिजिन की है। Cave paintings में जो ज्यादातर पेंटिंग्स नजर आती हैं वो लार्ज वाइल्ड एनिमल्स की होती हैं। वो वाइल्ड एनिमल्स जिनका अक्सर कर ये जो पुराने एंशिएंट इंसान होते थे ये शिकार किया करते थे, जैसे हॉर्सेस, बाइजन्स, ऑरॉक्स, डियर्स। तो ये ऐसे जानवर थे जिनका पुराने ह्यूमन बींग्स शिकार करते थे। अभी ऐसा जरूरी नहीं है कि जितने भी जानवरों की पेंटिंग बन रही सबका शिकार होता था। कुछ ऐसे भी जानवर थे जिसका शिकार ह्यूमंस नहीं करते थे, बट ह्यूमंस ने उनकी पेंटिंग बना रखी है केव्स में। और एक बात याद रखिएगा, ये जो पेंटिंग्स होती है ना एनिमल्स की केव्स में, ये बहुत ज्यादा आर्टिस्टिक फीचर पे ध्यान नहीं रखती हैं। आप देखिए, एक तो पेंटिंग ऐसी होती है जहां पे बहुत डिटेल्ड और नेचुरलिस्टिक इमेज बनाते हो, आप इमेज को कुछ इस प्रकार से बनाते हो कि वो लगे कि भाई ओरिजिनल है। बट ऑब्वियस सी बात है, Cave Painting में पेंटिंग्स को इसलिए नहीं बनाया जाता था कि वो ओरिजिनल लगे, बस उसको एज अ स्केमेटिक वे में बनाया जाता था, एज अ सिंबोलिज्म बनाया जाता था, एक सिंबल की तरह बनाया जाता था कि एक रफ आउटलाइन बना दिया कि हाँ भाई इस जानवर की फोटो है, इस जानवर की फोटो है। तो केस में अक्सर आपको मिल जाएगा कि एक डियर दौड़ रहा है और उसके पीछे से एक प्रिमिटिव मैन भाला लेके इसको अटैक कर रहा है। तो क्या दिखा रहा है ये? इस तरीके की पेंटिंग दिखा रही है कि उस समय के जमाने में किस तरीके से हंटिंग हुआ करती थी।
तो वेपन्स का जो टाइप है वो भी इस पेंटिंग में बना हुआ होगा। लेकिन वो जो पेंटिंग है वो सिर्फ स्केमेटिक होगी, सिर्फ सिंबल, सिंबल मतलब एक सिंबोलिज्म दे रही होगी, ऑब्जेक्ट दिखा रही होगी कि हाँ भाई उस समय पे चीजें ऐसी होनी थी। प्रॉपर उसको नेचुरलिस्टिक फॉर्म में उस पेंटिंग में नहीं बनाया गया, क्योंकि ऑब्वियसली बात है केव्स के अंदर पेंटिंग करना इतना आसान नहीं होता। अब भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये पेंटिंग मिली कहाँ पे? Sulawesi आइलैंड। Indonesia के आइलैंड्स बहुत न्यूज में है, याद रखिएगा, Indonesia के आइलैंड्स बहुत न्यूज में। जावा आइलैंड में तो रिसेंटली अभी आपको पता ही कि वॉल्केनिक एरप्शन भी हुआ है। वो कौन सा वॉल्केनो है जहां पे वॉल्केनिक एरप्शन हुआ है जावा आइलैंड में, उसका नाम नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैंने उसके लिए भी एक स्पेसिफिक वीडियो बनाई। तो Java island, Sunda island, Sunda strait, ठीक है भाई, कौन कौन सी स्टेट्स आती हैं Indonesia में, बाली आइलैंड, खैर बाली तो अलग ही चीज, उसके बारे में पूछा नहीं जाएगा, Sulawesi आइलैंड, इन सब की लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। Indonesia का जो Sulawesi आइलैंड है ना, इसको सेलेबस भी बोलते हैं। अब यहाँ तीन मेजर गल्फ हैं, एक है गल्फ टोमिनी जो कि नॉर्थ ईस्ट में, एक है गल्फ टोलो जो कि ईस्ट में, एक है गल्फ बॉन। इस बॉन वाली गल्फ को बोनी भी बोलते हैं, बी ओ एन आई। अगर आप गूगल अर्थ में देखोगे तो उस गल्फ ऑफ बॉन को वहां पे गल्फ ऑफ बोनी लिखा हुआ होगा। ये जो सेलेब्स नाम का आइलैंड है Sulawesi का, इसका जो कोस्ट लाइन है वो 3404 माइल्स की, 5478 किलोमीटर। अब देखते हैं तोमिनी, तोलो और बोन, ये गल्फ कहां कहां पे है। मैं थोड़ा यहाँ पे पॉइंटर को स्टार्ट कर लेता हूं, पॉइंटर समझाने में थोड़ी आसानी होगी। अब यहाँ पे देखिए, आपको नजर आ रहा है यहाँ पे Sulawesi island, this is basically Sulawesi island. इस Sulawesi आइलैंड में ये वाला जो आपको वाटर बॉडी दिख रही है ना, जहां पे मैं अभी रेड मार्कर से पॉइंट आउट कर रहा हूं, जहां पे मैं अभी रेड मार्कर से पॉइंट आउट कर रहा हूं, ये वाली जो वाटर बॉडी है ना, ये कौन सी वाटर बॉडी है? This is basically Tomini. तो तोमिनी गल्फ है कहां पे? This is basically one of the major gulfs, कहां पे? Sulawesi में। अगली बात करते हैं तोलो की। ये तोलो गल्फ कहां मिलती है? तो तोलो गल्फ मिलती है आपको ये वाली जो वाटर बॉडी है यहाँ पे, ये तोलो है। ओके, तो ये तोलो गल्फ है। और फाइनली गल्फ ऑफ बोन बोल लीजिए या गल्फ ऑफ बोनी बोल लीजिए, इसको बोनी भी लिखा रहता है कई जगहों पे, गूगल अर्थ पे बोनी लिखा हुआ है। तो basically this is gulf of Boni, ठीक है, ये गल्फ ऑफ बोनी है। तो यहाँ गल्फ ऑफ बोनी है, यहाँ तोमिनी है, और यहाँ आपका दूसरी गल्फ क्या थी, नाम भूल रहा हूं मैं, तोलो, ठीक है भाई। तो ये तो तीन गल्फ हो गए। अब चूंकि Sulawesi आइलैंड न्यूज में है तो मैंने तीनों गल्फ भी आपको दिखा ली। Sulawesi आइलैंड्स को अगर आसपास के एडजेसेंट आइलैंड के इलाके के साथ मिला के देखा जाए तो ओवरऑल स्क्वायर किलोमीटर निकल के आता है आपका one lakh eighty eight thousand five hundred twenty two square kilometre. ये जो Sulawesi आइलैंड है हाईली माउंटेनियस है, कुछ एक्टिव वॉल्केनोज भी यहाँ पे पाए जाते हैं। ओके, जो इसकी हाईएस्ट पीक है that is mount Rentengombola और मारियो, 11,335 फीट, 3455 मीटर्स। जो मेजर डीप लेक्स हैं वो तुवुती, पोसो और मताना। अब ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये तीन गल्फ्स याद रखिएगा, तोमिनी, तोलो और बोन। और सेलेबस Sulawesi आइलैंड का दूसरा नाम है, इस बात को याद रखिएगा। मैप से भी चीजें आपको समझ में आ गई। अगर आप इस मैप को देखो तो भाई Indonesia के मेजर आइलैंड्स की बात की जाए तो एक आइलैंड तो आपको नजर आ रहा है Sulawesi आइलैंड, एक आइलैंड आपको यहाँ पे नजर आ रहा है जावा आइलैंड, ठीक है ना, एक आइलैंड आपको यहाँ पे नजर आ रहा है सुमात्रा आइलैंड, और इसके बाद एक आइलैंड जो आपको नजर आ रहा है वो है बोर्नियो आइलैंड। बोर्नियो आइलैंड में ब्रुनई दारुस्सलाम भी है, मलेशिया भी है, और एक बहुत बड़ा हिस्सा बोर्नियो आइलैंड का Indonesia के कंट्रोल के अंदर भी है। ठीक है भाई, अब पता करते हैं कि जो पेंटिंग पाई गई है ये पेंटिंग 45,500 इयर्स ओल्ड है, ये कैसे पता लगा? तो इसके लिए प्रयोग किया गया uniform uranium series U series dating method को। You series dating method में radio active decay of uranium को कैलकुलेट किया गया, को एनालाइज किया गया उस पर्टिकुलर एलिमेंट की एज पता करने के लिए। देखिए जो एक्टिव रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स होते हैं ना, वो धीरे धीरे डीके हो रहे होते हैं। तो भाई यूरेनियम 238 होगा, जब ये ओरिजिनल फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा होगा ये धीरे धीरे डीके करता जाएगा। तो पहले यूरेनियम 238 डीके करते करते अपने आप को 234 में बदलेगा, यूरेनियम 234 में। ये यूरेनियम 234 डीके होते होते थोरियम 230 में बदलेगा, ये थोरियम और डीके होते होते रेडियम में बदलेगा, ये रेडियम और डीके होते होते रेडॉन में बदलेगा, रेडॉन और डीके होते होते फाइनली एक स्टेबल लेड आइसोटोप में बदलेगा। तो यूरेनियम 38, 238 बहुत ज्यादा एक्टिव और बहुत ज्यादा डायनामिक है, ठीक है ना। यूरेनियम 238 से और एमिशंस हुए तो यूरेनियम 234 बन गया, यूरेनियम 234 से और एमिशंस हुए तो थोरियम 230 बन गया, थोरियम 230 से रेडियम बन गया, रेडियम से रेडॉन बन गया, रेडॉन से स्टेबल लेड आइसोटोप बन गया। इसको बोलते हैं डीके चेन, यानी कि उसकी जो रिएक्टिविटी है, जो एमिशन से पार्टिकल का वो होता जा रहा है और वो पार्टिकल अपने आप को एक स्टेबल आइसोटोप में बदलता चला जा रहा है। अब ओरिजिनली यूरेनियम 238 अपने आप को यूरेनियम 234 में बदलेगा और यूरेनियम 234 के बाद थोरियम 230 में बदलेगा। अब एक एलिमेंट में with respect to uranium 238 uranium 234 कितना है और थोरियम 230 कितना है, इसका प्रोपोर्शन निकाल के आप ये पता कर सकते हो कि उस पर्टिकुलर एलिमेंट की एज कितनी है। थोरियम 230 की हाफ लाइफ होती है 75,700 ईयर्स, यानी थोरियम 230 100 ग्राम से अपने आप को 50 ग्राम में कन्वर्ट कर लेगा 75,700 ईयर्स में। तो बेसिकली इसके कैलकुलेशन के हिसाब से देखा जाए तो ये जो पेंटिंग मिली है ना पिग वाली, ये 45,500 ईयर्स ओल्ड पुरानी है। तो भाई ना कहीं ना कहीं थोरियम 230 और यूरेनियम 234 का जो रिलेटिव प्रोपोर्शन है किसी भी एलिमेंट में, उसको मेजर करके हम ये पता कर लेते हैं कि वो जो पर्टिकुलर पिक्चर है वो कितनी पुरानी है। ये पिक्चर है किसकी? वाइल्ड पिग वार्टी पिग की है। पिक्चर का साइज है 136 centimetre by 54 centimetre, dark red ochre pigment से बनी है। इसमें फेशियल what से निकले हुए हैं। फेशियल वॉट्स की अगर बात की जाए तो यहाँ पे देखिए सींग से यहाँ पे दो निकले हुए हैं और यहाँ पे आपको पेंटिंग नजर आ रही है। इसमें दो और पिक्स नजर आ रहे हैं, लेकिन वो दो पिक्स की जो पेंटिंग है वो मिट चुकी है, तो यहाँ पे एक ही आपको वार्टी पिग नजर आ रहा है। ये आपको Sulawesi आइलैंड नजर आ रहा है और ये मैंने बताई थी आपको गल्फ ऑफ बोनी। यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, गल्फ ऑफ टोलो, ठीक है। ये है आज की डेट में वो सुलावेसी वार्टी पिग जो कि Indonesia में मिलता है, Indonesia के Sulawesi आइलैंड मिलता है, Sulawesi में एंडेमिक है, ठीक है ना भाई। और इसी की फोटो है मोस्ट प्रॉब्ली जो कि हमको मिली है। अब अगर आप बात करो तो इससे पहले जो ओल्डेस्ट रॉक पेंटिंग थी वो कितनी पुरानी थी, तो इससे पहले जो ओल्डेस्ट रॉक पेंटिंग थी वो 43,900 इयर्स ओल्ड पुरानी थी। और ये भी उसी टीम ने फाइंड की थी जिसने Sulawesi में अभी वार्टी पिग की पेंटिंग को फाइंड किया है। जो इससे पहले 43,900 ओल्ड जो पिक्चर थी वो part human part animal figure की थी जो कि मैमल्स को हंट कर रहे थे। Cave painting से बहुत हद तक पता चलता है कि उस पर्टिकुलर इलाके की कल्चरल हिस्ट्री क्या रही है, कैसे वहां पे लोग रहा करते थे। आपको पता है ऑस्ट्रेलिया नाम के आइलैंड में लोग 65,000 ईयर्स पहले सेटल हुए थे। और ऑब्वियसली बात, जब ये लोग ऑस्ट्रेलिया जा रहे होंगे तो बीच में Indonesia पड़ा होगा, उस समय पे आइलैंड्स ऑफ Indonesia को वालासिया बोलते थे। तो वालासिया में ओल्डेस्ट एविडेंस ऑफ ह्यूमंस मिलता है, आप कह सकते हो one of the oldest evidence of humans मिलता है, ठीक है ना भाई। तो ये पर्टिकुलर टॉपिक था दोस्तों, यहाँ पे आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा। एक तो Uranium Dating मेथड 238 से 234, 234 से 30, फिर रेडॉन, ऐसा कर करके वो फाइनली लेड आइसोटोप बन जाएगा। Sulawesi आइलैंड की पोजीशन, तीन जो गल्फ बताई मैंने आपको वो, ये सारी चीजें आप याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। Thank you for watching this video friends, I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। Have a great day, good bye. Video को लाइक और शेयर किए बिना मत जाना।